नमस्कार स्वागत आप सब्देश जानते हैं 17 अक्टूबर 2020 से सरद्य नौरात्री स्टार्ट हो गी नौरात मादूबा के 900 रूपों की आरादना का पर्ण साल 2020 में सरद्य नौरात्री का पर्ण 17 अक्टूबर शनीनार से सुरू होकर 25 अक्टूबर तक चलेगा सास्त्रों के अनुसार इस बार तिथियों के उतार चढ़ाओ के करण 10 दिनों का ये पर 9 दिनों में ही संपन्न हो जाएगा इसके अनावा इस बार के सरद्य नौरात्रों में सरवात सिध्य और अम्रित योग के अलावा कई सुव्योग बनेंगे जो की मा की खृपाक प्रात करने के लिए सुव्योग आज हम आपको इस वीडियो में सरद्य नौरात्र 2020 में बनाने जा रहे सुव्योग सुमभूग सुमभूग में की जाने वाली गलस स्थापना भी थी पूजा सामाग्री और नौरात्री अखन चोद के नियम के बारे में बताएंगे 27-24 में सरद्य नौरात्री कापड 17 अक्टूबर सनिवार से सुरू होगा प्रतिप्रदार तिथी प्रारम 17 अक्टूबर प्राता काल एक बजे रहेगी प्रतिप्रदार तिथी समाप्तों की 17 अक्टूबर सायन काल नो बज़ कर आट मिनट पर कलस अस्थापना सुनो रथोगा 17 अक्टूबर सनीवार 6 बचकर 23 मिनट से लेकर 10 बचकर 11 मिनट तक महा अस्टमी और सिद्र दात्री का पूजन 24 अक्टूबर को किया जाएगा 24 अक्टूबर को प्राता काल 6 बचकर 58 मिनट तक अस्टमी तित रहेगी इसके बाद 9 मिनट तित लग जाएगी 25 अक्टूबर को 9 मिनट तित प्राता काल 7 बचकर 40 मिनट तक रहेगी पता दे की अधिन मास्मा को तेही सत्रा अक्टूबर सनिवार से मा की भक्ती के नौ दिनों का पर प्रारम पो रहा है जोतिस की माने तो इस साल नौरात में 58 सालों बात पेहत सुभ संयों बन जा रहा है इस योग में इस्वार सनि खुद की रासमकर रासी और दुरू ही खुद की रासधनु में रहेंगे जो की बहुत ही सुभ योग माना जा रहा है यह योध भक्तों की सभी मनों कामनाएं पूरी करने वाला होगा इसके साथ ही इस वार नौरात्री की सुभात और खलसस्थापना सरवादसित योग में होने जा रहा है जो की मा की अराधना और सुभ खलों की प्राक्टिव और योग होगा कलस या घटस्थापना के लिए माता की एक मूती चौकी के लिए लाल कपड़ा लाल चुंडरी, कलस, आम के पत्ते, फूल माला, एक जटा वाला नारियल, पान के पत्ते, सुपाडी इलाची, लॉंग, सिक्का, मौली, चावल, सुपाडी, दूब वा हल्दी की गाट, फलफूल, जव होने के लिए मिट्टी का वर्तन, माता के सिंगार की सामाग़ी आजचीजे अपनी स्रद्धान उसाराद है नौरात्री के पहले दिन कलस स्थापना और माता सहर उत्री का पूजन करें नौरात्री के पहले दिन प्राता काल अस्नान कर पूजा अस्थल को स्वच्छ करें सर प्रतन मिट्टी के बतन में सब्त धान्य बोलें अब एक कलस पर रोली से स्वास्तिक परालें कलस के उपरी भाग में कलावा बांद कर उसमें गंगा जल मिला तब जल भर कर उसके अंदर सिक्का, सुपाड़ी, दूल, वा हल्दी की गाड़ डाल दे अब कलस के उपर असोख या आम के पत्ते रखें और कलस को मिट्टी के पात के उपर रख दे इसके बाद एक नारियल को लाल कपड़े में लपेट कर कलस के उपर अस्थापित कर दे इस तरह पूरे विधान से घटिया कलस स्थापना करने के बाद समस्द देवी देवताओं और देवी मादुर्गा का आमा अवाहन कर विधिवत मातासैर पुत्री की पूजा करे नरोत्री अखन जोतियां जो भी लोग नरात्री के दोरान अखन जोत जलाते हैं या ब्रत रखते हैं उन्हें दीपक जलाने के लिए बड़े आकार का, मिट्टी का या पीतल का दीपक लेना चाहिए अखन जोति का दीपक कभी खाली जमीन पर ना रखे बल्कि इसे लकडी के पट्रे या किसी चोकी पर रखे दीपक को हल्दी से रंगे वोय चावल के उपर रखे अखंजोत की बाती रच्छा सूत से बनाई जाए तो सुभ होता है ये बाती कम से कम सवाहात की होनी चाहिए दीपक में गी सरसोय तिल के तेल का इस्तेमाल करें मानेता है कि यदि आप गी का दीपक जला रहे है तो ये बहुत ही सुभूता है दीपक जलाने से पहले गड़ेश जी का दिवान करें नौरात्र के इन नौ दिनों में दाड़ी मोज नाखोन और बाल नहीं कटवाने चाहिए नौरात्र के दोरान घर में तामसिक भूजन्वा प्याद लहसुन का प्रियोब नहीं करना चाहिए नवरात्रों में घर का माहौल सांत्वा भक्तिमय बनाए रखना चाहिए इस दवरान घर में कला आधि नहीं करना चाहिए यदि आप नवरात्रों में अखन जोत का संकल भेते हैं तो इस दवरान घर को खाली छोड़ कर कहीना जाए जैमा तक